लोग क्या कहेंगे एक प्रश्शन है अब आप उस लक्षम रिखा को पार कर चुके हैं जहां अब यह डर था कि लोग क्या कहेंगे हलो अब प्रश्शन यह है कि अगर नाकाम लोटे तो लोग क्या कहेंगे नामिला तेरा पता तो मुझे लोग क्या कहेंगे यहिंदर बदर रहा तो मुझे लोग क्या कहेंगे मैं चला तो हूं सुनाने उसे दास्ता वफा की कोई हादसा हुआ तो मुझे लोग क्या कहेंगे यह जहां न जाने क्या क्या मुझे कह रहा है लेकिन यह जहां न जाने क्या क्या मुझे कह रहा है लेकिन कभी तुम ने कुछ कहा तो मुझे लोग क्या कहेंगे वाउ यूही नहीं है आए तुम जन्दगी मेरी यूही नहीं हो आए तुम जन्दगी मेरी कुछ तो असर रहा है बंदगी मेरी जन्दगी के मरहले आसान होते जाएंगे आप इस दिल के अगर महमान होते जाएंगे मरहले उताब चड़ाओ इश्की राहों में गुजरेंगे हजारों हादसे हार कर वो जीत के मैदान होते जाएंगे जीत लूँगा मैं जहां की मुश्किलों को एक दिन राह के पत्थर सभी इनसान होते जाएंगे हौसले मेरे जहां में देखने की चीज है देखने वाले सभी हैरान होते जाएंगे पता क्यूं आप इस दिल के अगर महमान होते जाएंगे So मुझे जिस जहां से मुझे शुरू करना था अपनी बात को कैश साब ने मेरा होसला बढ़ाया कि उसी टॉपिक को उनों ने चुआ and that is the ultimate message from this great event जिन्दगी है देल करने की एक और किताब है जिसमें वो लिखते हैं कि if you are worrying about something assess the ultimate loss first आप किसी चीज को लेके चिन्तित हैं तो आप assess करें की जाद से जादा क्या हो जाएगा and compromise with that stage उसके बाद आप कुछ चिन्ता नहीं होगी क्यों जी है ना तो दो तीन stages हो सकती है कुछ लोगों को बिना किये मिलेगा पहली stage कुछ लोगों को करके मिलेगा और कुछ को करके भी नहीं मिलेगा हर चीज के लिए त्यार है लेकिन जहां पे ये बात आती है कि करके भी नहीं मिलेगा इस चीज को समझने की जलूरत है अगर आपने ठीक से किया है और नहीं मिला तो यह जो करने का process है वो process जो आपको दे जाएगा वो मिलने से भी ज्यादा हो सकता है क्योंकि जिन्दगी में पाना objective नहीं है बनना objective है और आदमी रस्ते में बनता है मन्जिल में तो जाके अलसाता है कि वल तो यह जो process है यह जो मिहनत अगर हम आप 18 गंटे काम करें अपने आपको मैनेज करें शेडूल करें स्क्यूस करें अपनी टुटल एनरजी को में भी वो ना मिले लेकिन अगर 18 गंटे की आदत हो गई तो जिसको भी छूद होगे सोना हो जाएगा जिन्दगी लंबी है बहुत सारे काम है अगर दो साल 18 गंटे 20 गंटे काम किया आपने आपको अच्छा रखा अंदर से बाहर के सबसे शुपचंते आपको इस बिजनस से कोई उपलब दी I don't believe कि ऐसा होगा अगर हो तो अगर आपका ये वहम है लेकिन आप बन गया पक गया उस उन आदतों के साथ फिर आप कुछ भी करिए अगरी करते हैं be something action कैसे आपने भी क्या बोला action हम लोग चिंता करते हैं धेर सी तीन गंटे पर इचर्चा प्लानिंग करते हैं धेर सी लेकिन प्लान कितना दिखाते है जहां से ultimate कुछ निकलना है आपका बिजनस है एक word है एक तो ता वो पलेगा food food क्या है plan six basic eight core steps tapes books meeting blah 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 हर चीज वाइटल है but word food is what plan exposure अगर exposure कम है main content कम है जिससे total result आना है बात नहीं बनेगे meeting आपको किसी और दिशा में अच्छा कर सकती है टेप आपको किसी और दिशा में अच्छा कर सकती है किताब आपको और दिशा में अच्छा कर सकती है लेकिन आपका business बड़े income आए plan एक आदमी ने market से एक तोता खरीदा पिंजरा ले गया घर पे लेके आया तो दुकानदार ने उसको बोला होगा उसने लगाई उसमें सीड़ी वो नहीं बोला फिर गया आगले दिन शिकायत की बोला नहीं पुला नहीं बोला नो प्रॉलम ये गंती ले जाओ टांग दो वो उपर नीचे आएगा गंती हिलेगी गंती बोलेगी टन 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 तो उसकी टन में शायद ये बोलेगा ये बोलेगा गंती लगा दी उसमें फिर वो गया शिकायत बोला नहीं ऐसे नहीं ये गंगरू ले जाओ उसके पाओं में बांध हो जो उपर नीचे होगा हिलेगा आवाज आएगी ये बोलेगा लेगा टिया। देर दी तौट्हाब लोट में झाओ विए अजंग आथे आथमे दिन सुबह जब उस पिंज़रे के पास गया तो तोता जो है वो बिलकुल मारनासन पर था और उसजिल वो शिकायत करने गया उसको तो का अंदार को की तोता तो मर गया बोला नहीं बोला मरने से पहले बोला था बोला क्या बोला वो बोला तो इतने दिन इतने काम तुने किये ये लाया वो लाया ऐसा किया वैसा किया थोड़ा सा खाना नहीं ला सकता था World food is plan Feed him If you won't feed him He won't survive He can't bring anything आप action करेंगे तो action हर बिमारी का इलाज है हर चिंता का इलाज है काम में जुड़ जाएं मैंने पंजाब में ये सुना है कि बुखार चड़ा कोई बात नहीं कई फढ़ ला फढ़ ला हल्दी मुन्नी बुखार दी है सी तैसी क्यों जी बीस सल प्राणी बात कर रहा हूँ अब तो fashion हो गया पता नहीं कि बुखार को कैसे इटाते है Sometime Hard work करें सारी चंताएं Dance is hard work you know दो गंटे दिमाग ही टुकारने नहीं आता किस दुनिया में है आप action करेंगे तीन चीज़े होंगी Sometime you learn Sometime you earn अगर दोनों चीज़े ने हुई You will pull your muscle Grow your body Hello क्योंकि ये action है कुछ ना कुछ तो निकलेगा ही और एक कहावत है कि पूरब में बोएंगे तो पश्चे में काटेंगे आज बोया है तो कल मिलेगा अच्छा तो अच्छा बुरा तो बुरा मेहनत जो है वो कभी कभी भी बेकार नहीं जाता बेशरता कि मेहनत हो जिगरा मरदाना हो उमीद और हूप के साथ It will come back ग्रूप बनते हैं लोगों की बहुत सारी शिकायते हैं बहुत सारी विकनेसे हैं यानि बहुत सारी चैलेंज है आपके लोग भी है, मीटिंग भी हो रही सब हो रहा लेकिन उतने पैसे नहीं बन रहा है प्रावलम उन लोगों के साथ नहीं है जब आप किसी पर्टिकल विक्ति को पर्टिकल ग्रूप को सुदारने की कोशिश करते हैं आपकी प्रावलम बढ़ जाएगी एक्षन, ये ग्रूप है अच्छे से काम नहीं कर रहा आप बार बार इनको सुदारने की कोशिश कर रहे है इनको सिखाओ समझाओ बट एक्षन, शोल अपला, न्यू पिपल एक नया विक्ति आपकी एक हजार समस्याओं का हल है हलो, हाँ जे मैंने आठ मीने एक जगा काम किया समझाया, मैं ना मनूँ एक विक्ति इदर जोड़ा, इनको भूल गए छे मीने के लिए इनको भूल गए, छे मीने के लिए अगर आप यहाँ वाल्यूम करते हैं तो यहाँ जो मेन छे, साथ, आट लोग है इनको सुदरना होगा कहीं से जब बहुत अच्छे ची ख़वरे आती है रात भी कुछ लोगों ने बोला कि एक मेने में इतना बिजनस हम ने किया है इस गुड़ पर यह जो बिजनस है यह बिजनस इन्फूल लेंस का बिजनस है अगर आप बहुत सरे लोगों को जॉइन कराके यह आप हर मीने नहीं कर पाएंगे हलो इन्फूल लेंस इस नाट डुप्लिकेटेबल क्योंकि जो इन्फूलेंस मेरे पास है वो उन लोगों के पास नहीं है जिनको मैंने इन्फूलेंस किया गाट इट हाजए काम वो करना है जो डुप्लिकेटेबल हो सके जिसको वो आदमी भी कर सके अगर उनकी रफ़तार वो नहीं होगी तो आपकी रफ़तार अपने आप काम हो जाएंगे इन्फूलेंस जो है वो डुप्लिकेटेबल नहीं है कोई particular skill आपका है वो डुप्लिकेटेबल नहीं है कोई महारत आपकी है कोई goodwill आपकी है वो डुप्लिकेटेबल नहीं है उससे आप लोगों को लाएं वो आपको मद्द कर सकती कि बहुत साथ लोगों को एक जगा लाने में फिर उनको क्या सिखाए जाए कि वह वह इसी काम को वह अपने अराम से आगे लजा सकें किसी भी शेयर में मीटिंग होती है देखिए वीकली मीटिंग फ्लॉप पहरी बार सत्तर लोग दूसरी बार चारीस लोग तीस बार तीस लोग फिर बीस बार दस फिर डॉक्सर पूछेंगे आउं उपनेंगे ना क्यों क्योंकि ये सारी एक कड़ी दर कड़ी सिस्टम है सबसे बड़ा काम जो आपको करना है यदि आप नहीं कर रहे तो ये बिजनस आवाम का आम आदमी का बिजनस नहीं बनेंगा वो चीज़ है अपने ग्रुप में प्लान शोर प्लान दिखाने वारे लोगों का निर्मान स्पेशल टाइम निकाले हैं उसके लिए सम्टाइम क कहता है कि मैं चंदीगत पहुंचा हूं आपसे मिलना चाहता हूं बलाबला आप दिरको सम्टाइम दे चलो एक मिटिंग सेट होई हम मिले तुमें उससे अगर पूछता हूं कि आप कितने दिन हुग आपको जो मीने हो गया अच्छा मैं कर लो चलो क्या जो में बात करने के यवाद मैं ऐसा करते हैं, मैं आपको प्लान दिखाता हूं, जो प्लान मैं दिखाता हूं. I draw, आट्मिन्ट में. फिर उससे पूछता हूं, आप मेरे को दिखाएंगे, आप कैसी दिखाते हैं? आपके ग्रुप में प्लान शोर्स बढ़ने चाहिए आपके ग्रुप में कितने लोग प्लान दिखाते हैं कोर स्टेप्स के उपर कितने लोगों का फॉलो है कितने लोग टेप्स सुनते हैं कितने लोग किताब पढ़ते हैं कितने लोग प्लान शोर्स करते हैं टॉंब उसमें 10 अक्टिब लोग है विकली मीटिंग यह सब्सक्राइस 90 किलो मेटर 20 किल्यों मिटर रहे हैं इस मीटिंग में सौ लोग हो यह कैसे स dwelling ऀपसिबल होगा कि यह जो दस यूट लोग हैं यह दस दश्यों लोग selfies का मैं किसी ना किसी के ड्राइंग रूम में अब टॉपिक जिसमें में में आना चाह रहा हूं वो है हूम मिटिंग इसका अधार इस बिजनस का क्योंकि हूम मिटिंग जो है वो डुप्लिकेटेबल है एक्जमपल से आप ऐसे समझें कि एक व्यक्ति को आपने जॉइन कराया आप अ ने आदम में इतनी कुवत है कि वो दस लोगों को लिए हाँ जी वो खोड़ा जाए तो शुक्र है अब आपने बिजनस एक्सपैंड करना है आपने उसको काम जाब करना है उसके नीचे लोगों को लोगना है होम मिटिंग का जो अधार क्या है कि यदि उस व्यक्ति को आप थोड़ा सा समय दें उसकी लिस्ट बुनाएं केटागराइज करें उनको उनके भ्याप पे कॉलिंग कर दें अगर वो एक्सपैट नहीं है तो ठीक है उन्हें ये बोलें कि परसों शाम को छे बजे मैं आपके घर आ रहा हूं आप अपने इन इन दोस्तों को इन इन रिष् में यूरो नो इस बीच तो वो खुद ही कुम हो जाएगा और आप अगर उसके यहां मिटिंग करेंगे तो सर्टनली 15 नहीं लोग प्लान देखेंगे थोड़ा सा आज का जो महाल है उसमें मेभी आपका एक दोस्त है वो आपको मिला उसने साइन कर लिया जोइन कर लिया ल आप बोलेगी जी आप बहुत बोले हों आप तो ऐसे लोगों की बातों में आ जाते हों आप भी ऐसे बोलते हैं अगर वो कुछ करें तो वाइस वर्सा है अंडरेस्रिमेट करते हैं हम लोग तो यदि आप उनके जहां एक मीटिंग रख दें अगर आपको सूचना मिल जाने से थर्ड पार्टी हैं अब उनके घर में उनके घर में एक पॉजिटिव महाल बनेगा आपको जाने से और वो लोग 10-15 लोग 10-15 लोग जो वहां बैठेंगे अदर्वाइस उस व्यक्ति के माद्यम से किसी व्यक्ति को बुला के आप 15 लोगों तक पहुंचेंगे शा चालीस एक्टिव लोग आप कितने हैं दस दस लोग ने चालीस अप्लिकेशन बेजी मेक शूर की अगले पंदाय दिन में इन 40 गरों में एक-एक मीटिंग हो जाए हाँ जी यह कर्मा है अगर इन 40 गरों में मीटिंग हो जाएगी तो एक मीटिंग में एवरेज 10 आदमीं ब वीकली मीटिंग तब कामजाव होगी अगर इन 10 लोगों ने पिछले साथ दिन में हर घर में मीटिंग की हो 200 लोगों को प्लान दिखाया हो और प्लान के लास्ट में यह बोला हो कि देखीजी मेरे को तो इतना ही पता था ज्यादा जानकारी के लिए डिये भी पब्लिक स्कूल में हमारे सीनिर अप्लाइन जो इस बिजनस को बहुत लंबे समय से कर रहे हैं बहुत अनुववी हैं वो आ रहे हैं चंदिगर से बाकी प्रशन आंसर वही होगा आव वहां आईए हाजे कुछ ना कुछ लोग जो जे येस होम मीटिंग जो है वो डूपलीकेटेबल है एक नया आदमी कब टेरिंग लेगा कितनी दिर में टेरिंग होगा यू डों नो you can't help it और उस meeting को अगर आप simple city के साथ conduct करते है simple city के साथ conduct करते है कोई अपना उसमें आप अपने आपको export शो नहीं करते है कोई अपना check way नहीं दिखाते है कोई लंबी चोड़ी बात नहीं करते simple city क्या है कि आप जाएं थोड़ी सी बात करेंगी इस तरह का product है ये कपड़ा मैंने पैना हुआ है ये चाय पती है ये oil है this that blah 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 ऐसे खरीदते थे अब ऐसे खरीदते हैं ऐसे खरीदते नहीं से ये होता है बाकी information इस CD में है आप CD देखें simple हाँ जे अब उस व्यक्ती ने जिसके यहां meeting हो रही है उसने क्या सीखा कि जोइन किया कुछ लोगों को बलाया मेरी apply नाए उन्होंने इतनी बात की CD दिखा लिए चार लोग जोइन कर गए ये चीज़ वो कल ही किसी के घर में कर सकता है Hello Fast growth आपका business हमें आदत है बहुत सारा काम खुद करने की क्योंकि हमें अपने काम के बहुत गुमान है कि मैं तोब हूँ Of course आप तोब है Be a little bit smart लोगों को चार्ज दे एक आदमी को बोड के उपर खड़ा करके प्लान दिखाने वाला बनाए क्योंकि जुन्दगी में बहुत सारे लोगों का ज़सा अपना होता है कि मैं खड़ा होके बोलूं लोग सुने Hello एक प्लान दिखाने वाला आदमी इस बास से excited होता है कि वो प्लान दिखाता है लोग सुनते है इसी excitement में वो 6 मिने बिजर्स नहीं छोड़ता कितना भी दर्द हो रहा हूँ Special session लें सीज के लिए Make some special arrangement Make some special meetings for this कोई भी talk target आपकी अप्लान देती है ये ख्याली चीज़े नहीं है Fundamentally अभी लुधाना में एक seminar हो रहा है आप target ले सकते हैं दोस्तों लोगों का लेकिन वो achieve कैसे होगा Home meeting to weekly meeting, weekly meeting to monthly meeting monthly meeting to big event एक आएक आपके कहने से इतने सारे लोग आजाए जब तक लोगों का व्यक्तिगत इंटरस्ट नहीं होगा कोई आदमी मूव नहीं करता आपको 200 लोगों को वहाँ ले जाना है तो चार लोगों को एक पंद्रह का level achieve कराई है ना उनको hope होगी कि हमें trophy मिलेगी तो मैं अपने लोगों के सामने लूँ they will bring people और उनको trophy कैसे मिलेगी अगर home meeting होगी लोग join करेंगे what it A, B, C, D home meeting, weekly meeting, monthly meeting, big event smart work जितना ज़्यादा हमारे पास हमें हैं उतना ज़्यादा समय हम बेकार करते हैं चिंता में लगाते हैं जिन लोगों का मिजाद अच्छा नहीं रहता attitude अच्छा नहीं रहता गुसीले, जुगडेले आदमी कौन होते हैं the people who have lot many time to think boredom is the cause of bad attitude घंटों सोचते हैं और show करते हैं बहुत busy रद बेली रन पराण है जोगी जैपर में मेरे से किसी ने पूछा कि मैंने business शुरू किया मैं full time इसको करना चाहता हूँ मैं गाए जोईने जॉब immediate पहली advice है 8 घंटे के ही और दिमाग के लोग और ये तो काम तो 4 घंटे में हो जाएगा रेड क्रास एक international society है वर्ड में उसका एकी president होता है उस post के लिए जिम्यवारी किसको मिली मुकेश अंबानी को हाँ जे उसके पास time है अनिल अंबानी के पास time है 20 km सुभी भागने का मेरे आपके पास नहीं है अभी government of India ने अभी पिछले आफ्टे time है उसके पास for a new responsibility पहला एक लाग रुपया कमाना मुश्किल है पहली थोड़ी सी कामजाबी लेना मुश्किल है उसके बाद तो personality expand होती है अपने आप इसलिए वो पहला एक लाग पहली कुछ कामजाबी के लिए ही दर्द होता है क्योंकि अंदर जो है उसारा फिलूर है शरीर मन सब फिलूर है सक्सेस्फुल हैबिट्स में ढलने में दर्द होता है समय लगता है बहुत सारा समय जितने ज़़ा समय उतना समय बेकार plan shorts कितने हैं कितने लोग system पे हैं शाम के दो गंटे हम किस सरह से बिताते हैं उसके उपर बहुत बहुत कुछ निरुबर करता है home meeting a thumb rule sometimes क्योंकि ये core steps जो हैं इसमें total रहने का कब कौन सी अपटेप सुने उसमें क्या मिल जाए आपको you don't know आपको नहीं पता और हम करते करते कब किन अच्छे कामों को करना छोड़ दे हमें पते निचलता पिछले चार मिलने के अपनी working को मैं recheck कर रहा हूँ कि मैं कहां गलते हैं कर रहा हूँ वो मेरे समझ में आ रहा है come back basic to basic जब भूल दें फिर वहीं से शुरू करें ABCD से show the plan follow up six basic core home meeting जो है वो duplicatable है कोई भी आदमी कर सकता है अपने ग्रूप में active लोगों की list बनाए उनको plan sure बनाए core हो वो और उनकी हर शाम किसी उस व्यक्ति के घर में जिसने हारी में जोइन किया है किसी नए जोइन की हुए व्यक्ति के घर में पंदर दिन में अगर आप तीन मिटिंग कर देते हैं तो आप उसको ultimate information ultimate group दिला सकते हो over work is over maybe वो आदमी इतना excited ना हो इतना focus ना हो तो उन लोगों में कोई मिल लेगा जिसके साथ आप काम कर सको आपको वो व्यक्ति चाहिए जो आपके मताविक सुब्जा जनक हो हाँ जी जिसको आपने जोइन कराया वो नहीं है उसके आगे हो सकता है keep moving law of average आपने एक हजार लोगों को प्लान दिखाना है दो साल में आपका बिजनस जो है वो 40 लाग का हो सकता है ऐसा कोई अंक आप मान के चलने है आप कामराभ हो सकते हैं बतलो इस बिजनस में अब वो इतने सारे लोग आपकी लिस्ट में नहीं है कहां से मिलेंगे अगर आपने 20 लोगों को जोइन करा दिया है तो इस समय आपके पास 2000 लोग की लिस्ट है अब उनको एक्सपोदर मिलना चाहिए हो मीटिंग के लिए कुछ आपकी तियारी कुछ आपके कुछ एहतियात है जिसको आप भरते उसके उपर हम बात करेंगे अभी अनीशियल फंडामेंटल सक्सेस के बाद और अनीशियल जो सक्सेस है फंडामेंटल सक्सेस क्या है कि यदि आपने आसेम की ड्रस डालना शुरू कर दिया है अपने अंदर बार को थोड़ा सा शार्प शाइन करना शुरू कर दिया है बोर्ड पर आप प्लान दिखा लेते हैं फोकस रहते हैं आपके चेहरे के उपर कामजाबी के भाव मिंत के भाव आने शुरू हो गए तो क्या है आप कामजाब है बाकी सब चीज़ तो अलंकार है उन्हों तो फॉलो करना आप आपकी गुडविल यहां से शुरू होती है और लोग आपकी goodwill को follow करते हैं पहले इस चीज को achieve करते हैं जिन लोगों को आप इस business में कामला मानते हैं क्या आपका हुलिया हलात बहार से उन जैसे हैं चेक करें उनकी बातचीज, उनके जो compliments हैं उनकी भाषा जो है, उसके साथ mail खाती है उस तरह से आप time को invest कर रहे हैं क्या उस तरह से focused हैं, उस तरह से excited है यह पहली कामजाबी है और इसको करने के लिए कोई 9 मीने के गर्ब में जाने की ज़रूरत नहीं है इट में take one month only उसके बाद आपकी physical presence ही काफी है जहां आप हैं वहाँ business है शेफ भागवत में एक दिश्टाद आता है कि भगवान क्रिशन जब अपने सखाओं के साथ खेल रहे थे तो चुपा चुपाई का खेल तो बाल गवाल चुप गए तो पहले क्रिशन की वारी थी उनको ढूने गी उन्होंने उनको ढून लिया अब क्रिशन शुपना था और बाल कुपाल ये दिने थे उन सब को ढूना था अब जब चुपे तो सुबे से दुपैर हो गई मिले ने रह गई तो उनके प्रिये सखा सधामों के एक आइडिया आया कि तुम इदर घास पूस जाड़ी जंगल में मत ढूंडो जहां क्रिशन होते है वहां बहार होती है अब चेक करो कहां पानी है कहां हरेली है कहां पक्षी चहचा रहे हैं कहां लताएं नाच रही है जहां वो सब है क्रिशन वहां होंगे उदर जाके ढूंडो Hello Where you are there is a business आपकी प्रेजनस कोई आदमी कैसे जुरुद कर सकता है कि आपसे पूछे कि आपको कितने बैसे आते हैं आपके चेहरे पे अनंद की ऐसी लहर रहे पूछने वाला वैसे डर जाए कहीं इतनी जाज़ा ना बता दे कि मेरे को हार्टेक हो जाए यहां आपकी गुडविल स्टार्ट होती है और लोग आपकी गुडविल को फॉलो करते है किसी व्यक्ति को किसी व्यक्ति के बैंक अकाउंट का नहीं पता है यह सूबिदा है अगर आप खुश हैं और बैंक में कुछ नहीं है दूसरी को पता है तब भी वो इस बात को नेगटिव नहीं लेगा महरानी एलजवित को कार खरीदी नहीं थी एक बार तो वो मस्री के शोरूम में गई इंग्लेंड में तो जब महरानी किसी शोरूम में आए तो आपको पता की कैसा होना चाहिए तो पहले से इंफर्मेशन पहले से सब अलर्ट रोड़ साप शोरूम को ठीक से सजाया गया ठीक है जिस तरह के उनकी पसंद सी उस तरह की गाड़ी निकाल के फस्क्लास रखी हुई तो महरानी आई तो उन्होंने जो उनका चौईस थी जो भी था वो गाड़ी फस्क्लास त्यार होंके ख मुस्टार्ट हुई थोड़ा सा चली और रुख गई उसके बाद उसको बड़ी कोशिश की गई मुस्टार्ट नहीं हुई तो सब बहुचक के सबकी गुडविल दावपे लगी हुई है क्या हुआ कि सब डरे हुए हैं कि क्या होगा अब एनिवे तो उसको चेक किया गया तो जब वो बोनिट खोला गया तो देखा कि उस गाड़ी में गलती से वो इंजन रखना ही भूल गय थे हलो तो जो सुप्रवाइजर था जो में जमेवार व्यक्ति था उस शोर्व में उसने महरानी को सौरी फिल कि मैम ऐसा रहा कि गलती से हमारे लोग इसमें इंजन रख भूल गया है तो महरानी ने कहा कि फिर ये वहां से इतनी जो चली है ये कैसे चल गई है कंपनी के ओनर भी वहीं थे तो उन्हें कहा कि मैम आपके अशीरवास से इतनी तो आप ये हमारी गुडविल से ही चल जाती है गुडविल पेस आप प्यास करते हैं लोग नहीं मानते हैं लोग को वह मैं ये चलता नहीं आप ही छोड़ दोगे अप अगर प्यास करते हैं आपका बिशवास आपका बेलीफ जो है वो लोगствен का बिशवास बढ़ाएगा कि यदी यह लगा हुआ है यदी ये साथ से नो टी वी नहीं देज़ता यदी ये साथ से नो चुड़ाहे में नहीं मिलता यदी साथ से नो में उस करेक्राब और साल से था इट मीन कुछ ना कुछ है हलो यह मैसेज लोगों तक जाने में दो मीने लग सकते हैं तीर मीने लग बाक्षण जी शावड़ा कलाची तेलोग जी का मार्क दर्शन और मैं बहुत वनीथ हूं करतार थूं सारे हाल अहुलाद के लिए जो कारन और कारक रहे कि मैंने यह किया और शुरू में ऐसा नहीं था कि सब लोग मेरा इंतजार कर रहे थे कि आईए मरत बड़ी बिजनस है चलो ऐसा नहीं हुआ और यदि कोई आदमी फास्ट रोट का यदि आपको लगता है कि मैंने जल्दी से किया जदी आपको लगता है कि मैंने स्मार्ट काम किया तो हो मिटिंग का अधार मैं लेके चला हो मिटिंग का जब जब भी मैंने उसको शिद्द के साथ कंटीनियू रखा तो मेरा बिजनस बड़ा जब भी मैं उस लेबल पर आके अलसाया तो मेरे जल्ट जो है वो 80% तक कम हो गए दो और दो चार और मेरा इस बिजनस में आना एक कहानी है गुड विल की वासाब ने मेरे को एक्स्पोजर दिया तीन साल पहले एक साल मैं बिजी रहा फिर मेरे को दूसरी आदमी में इस बिजनस का मैं उनके पास गया अगर तब उन्होंने बिजनस छोड़ दिया होता हलो तो मैं इनको साइन नहीं करता जो मैं दो साल पर सिक्सेस पुती हुई है लोग आपको काम जाब मानते हैं चेक नहीं देखते हैं ठीक तो कोई ना कोई आदमी पागल आपको ढूल रहा है जो आपको साइन करेगा नबे जन में रोल्टी बें जाएगा चे मिने में टेक्नियों बे जाएगा और दो साल में साथ लाग का बिजनस ख़ड़ा करेगा और स्तीश पंदित जैसा हो सकता है यूर में गट इट दो लोग कितने लोग को जो हैं करा हैं 20 लोग को 50 लोग को एक आदमी हूँ मैं मेरे जैसे आदमी तो अभी मिलने शुरू हुए हैं साथ अभी तो शुरुआत हुई है जिस व्यक्ति ने आर्सियम बिजनस में सबसे बड़ा रिकॉर्ड बनाना है उसने अभी आर्सियम बिजनस साइन नी किया मैं आपको बता दूं ढूंड लो उसक हमें लगता कि हम तीस मार खाँ हैं हम पहले आगे तो पता नहीं क्या कर लिया बहुत बड़े हैं क्योंकि लोगों ने मुद्धतों से जजबात को मारा हुआ है सब के अंदर आग धत कर रही है को यह रस्तानी में ला है इस आरा राइट बे टो एक्सपोस लिए अट फायर फायरिट येस हो मिटिंग मैं किसी टाउन में फंडामेंटली जब मैंने ग्राउंड वर किया मैं चार दिन रहा दिन में मैंने कुछ भी किया हू रात मैं किसी ड्रॉइंग रूम में था सीडी लगाएं देखें ऐसे देखें जैसे पहली बार देख रहे हूं वो बीच में बोलेगा ला चालिस मिन के सीडी में पता नहीं कब वो टाइम आएगा जब एक ड्रॉप उसके अंदर गिरेगा यहां तक और पेट्रॉल के उपर आग का काम करेगा और आदमी खड़ा ह लेगा उट के हो मिटिंग में आप तो कुछ एहत्यात रखें जिसके मिटिंग होनी है कोशिश करें कि वह मैक्जिमम प्रॉडक्ट व्यक्ति वह यूज कर चुका हूँ क्योंकि जब वो उसके गेस्ट यहां आएंगे तो पूछेंगे तो बता सके कि मैंने चाई पी थी ब ब्ला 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 उसके व्यक्तिकत अनुबभ हो और फिजिकली प्रॉडक्ट वहां हाजिर हो टैन जीवा लोगों को छूके बिश्वास होता है कोशी करें इस बीच उसने सीडी देख ली हो उसने के मीटिंग टेंड कर ली हो उसने दो टेप सुली ऐसी कुछ प्रो कर सकें तो करें हो मीटिंग से पहले मीटिंग के अंदर आप किसी घर में मीटिंग कर रहे हैं वैसे तो यह लोग हर जगा है बोर्ड कहां लगेगा ऑपोजिट दा डूर दर्वाजा उदर है तो बोर्ड सामने वाली दिवार पे होना चाहिए क्यूंके जब छे-ाथ लोग आ जाएं साथ माँ जो व्यक्ति आए वो पीछे आकर बैठ जाए अगर बोर्ड हम सामने लगाएंगे दर्वाजे की तरफ जो भी आएगा तो आदमी का सवाब है वो उस ने चेरे को जहाद देखता है और जब ऐसी बात होती है तो कंसंट्रेशन बहुत जरूरी है पता न बोर्ड लगा देंगे मीटिंग हो रही है लोग आ रहे हैं जैसी बात होती है है लोग पदर देखते है ना तो वोलने वाले अची से बोल सकता है ना सुनने वह अच्छे साइ Grant कर सकते हैं किसी के घर में मीटिंग है drawing room में पहले से चेर अरेंज करके ना रखे अस्पेक्टर दस लोग आने वाले हैं तो अब दस चेर ऐसे लगा देंगे तो जो भी आदमी पहले आएगा उसको आत्ते ही वह हो रहेगा अच्छा आप ये बिठा के कुछ सिखाएंगे मेरे को कोई MLM होगी क्योंकि जो पिक्टर हम पहले से बना लेते हैं उसको फेड करना काफी कठीन होता है कैशुली सब रहने दे जब सब लोग आ रहे हैं तब बोले कि चली कुछ बात करते हैं आप इदर आ रहे हैं ये चेर यहां रख लें तबी अगर मीटिंग आपने लेनी है जाके तो आप टाइम भी पहुंचें अगर कुछ गेस्ट पहले से बैठे हैं तो उनके साथ अपना उनका प्रफेशन शेयर करें कुछ कम्प्लिमेंट्स कुछ बात चीज़ महौल को लाइट रखें उनके साथ अपना तब बनाएं कम्पल उठाएंगे तो खड़क से उसका असर होगा है हलो बैठे हुए लोगों को आप थोड़ा से जानते हैं पहले से तो आप जो बोलने वाले हैं उसका असर बढ़ जाएगा और आप वो ऐसे हुली हला से जाए ठीक कि आप जब बोलें तो लोग सुने हैं कि लोग अपने से अच्छे लोगों को सुना अपसंद करते हैं तो पहली अपीरिंस तो बार से हैं आज एक पैकेट है जिसमें आलू तो हैं 20 पैसे के और उसके उपर जो उसका हुलिया है उसके उपर खर्चा है दो और पैगा इस वासे नहीं समझते हैं कि पैकेजिंग का जमाना ह तो वाई डूंट भी चेंज आवर पैक्चिंग हाजी जो दिखता है वो बिखता है तू जो मेरे स्वर में स्वर मिला दे तो जिन्दगी हो जाए अमर आपको इस बिजनस का बहुत सारा नौलेज है लेकिन ये कोई बहादुरी नहीं है कि मीटिंग के बाद 10 लोगों में ह अब क्वेस्चिन इन्वाइट करें कभी कभी ये बहुत रिस्की और मेंगा हो सकता है बैसे तो किसी मीटिंग में पीपल फालो दा पियर प्रेशर लोगों की एक मान सकता है ये लोगों का बिजनस है अब जैसे ही आप बात शुरू करेंगे तो पहताल होता लोगों में ब पहले आप सीडी दिखा देंगे तो ये तैह है कि आट मिंट में आपकी बात हो जाएगी चूँ नहीं करेगा कोई आदमी सीडी दिखाके प्लान दिखाने का मतलब है कि ऑपरेशन करने से पहले नीन का इंजेक्शन लवाना क्यों क्योंकि उसके सवाल नेक्टिविटी क्य है सवाल क्या है कि है कोई कमाता भी है मिल है क्या है एक सीडी के अंदर मिल है पुड़क्ट है लोग है सक्सेस है मिजर्टी है हंडेरन थाॉजन अप दा तिंग्स लग लग प्रिफेशन के लोग है किसी से भी रिलेट करके वो पास्टिव हो जाएगा और शूरू करने से पहले निवेजन करें कि मैं ये बात्चीत करने जा रहा हूं आठ दस मिंट की बात है आपके मन में बहुत सरे प्रशन आएंगे मैं आपका सहयोग्चा हूंगा कि जो भी प्रशन है आप नोट कर लें बाद में हम इस पर बात करेंगे होल रखें प्रशनों को और मीटिंग खत्म करने के बाद भी दस लोगों को आप यहां से संबोदन ना करें हाँ जी क्या स्वाल मैं जो आप त्यूं पियर प्रेशर कैसे वर्क करता है मान लिजिए एक हो मीटिंग है उसी कालोनी के दस लोग बैठें आम लोग उनमें से एक कि ऐसा है जिसको सभी लोग हर्फन मौला मानते हैं दुरंदर बिजनसमेन ठीक मान लीजिए उसका एक प्रेशन जो है वो ऐसा है जिसका जवाब आप नहीं दे सके क्योंकि हर प्रेशन का जवाब आप दे नहीं सकते क्यों जी आप मुझसे पूछे हैं कि यह अंगली बड लगेगा एक सेकंड दोने उंगली में ऐसे खड़ी करूँगा हलो ठीक आप में से पूछे कि ऑक्सीजन और कार्बन डॉकसाइट को मिलाने से क्या बनता है पानी यह सिद करने के लिए कितना टाइम लगेगा दो गंटे किसी लैब में जाना पड़ेगा हलो कोई अब्मी पूछे कि धरती घूंती है इसको सिद करने के लिए कितना टाइम लगेगा बहुँट टाइम लगेगा और उस व्यक्ति को तुरंत जवाब चाहिए जो आपके बास नहीं होगा और प्यर प्रेशर क्या होता कि जिस व्यक्ति को वो समूख खास मानता है जो वो बोलेगा व डास वाए मीटिंग खत्म करने के तुंत बाद खड़े उन्हें कि बोले उन्हें बोले कि आये बाहर बैठके बात करते हैं यहां कुछ सफोकेशन है यहां कुछ अंदेरा कुछ भी टेल देम टू गेट अप जिस व्यक्ति का प्रेशन है उसके साथ वान उन वान बात कर ग सकते हैं पस्नाइज इट पस्नाइज इट ग्यान जी ने जिस तरह से जिस टॉपिक पर बात की क्योंकि सीनियर लीडर्शिप यहां है नो पालम बट इन जनल मीटिंग इन होम मीटिंग्स इट इस कैंसर टेल देम जस्ट होल डाउन वह तुजरवे से आएगा बहुत ज्या आप पूछिए मेरे बुट से परेशन मेरे जवाब क्या वी तो पहली बार आपने पूछा यह प्रेशन तो दो साल के करीयर में आया नहीं such an intelligent question you have asked मैं whatsapp से पूछूँगा next time आपको जुरू बता दूँगा आदमी के गुदगदी होगी ना कि मैंने बहुत अच्छा परेशन पूछा चुपे तो कराना है कि टेक्निकल बोनस कैसे होता है दो परसन कितने पर तीन सबा तीन चल जाएगा क्योंकि तीन पर पहुंच गया हूँ कि आप जल्दी है इतनी सारी जानकारी का क्या करें गया और यह आपके बिज्स को बढ़ाने वाली चीज़ है अगर आप कहेंगे जी मेरे को नहीं पता पॉस्टिब आदमी के दमाग में तो यह भी आएगा कि यह कितना सिंपल आदमी है यार उसके दमाग में यह भी सीमत इस बात से कता ही आप गवराएं ने अपने हुलिये से अपने अंदाज से अपने तुजरुबे से अपने आपको कम ना आके इस इंडस्टिव में सामने जो लोग बैठते हैं चेर्स के उपर जहां जिनसे आप बात करते हैं उनमें केवल दो कैटागरी के लोग होते ह परजिटिव नेगटिव नेगटिव आपका पार्टी नहीं है जो पॉसिटिव है वो हर लिहाज में पॉसिटिव रह correlated मैं पहली जिस मीटिंग में गया था मैं पॉसिटिव था इसलिए मैं रहा इसमें हालो जिंदगी में कुछ अच्छा और बढ़ा करना है तो राज हंस बन जाए राज हंस की खासित क्या होती है दूज और पानी मिलाकिस को दे दो वह चोच डालेगा दूद पीलेगा पानी छोड़ देगा आपके सामने दो तरह के लोग होंगे नेगटिव और पॉस्टिव अब एक एक्जम्पल से समझे देखिए स्पोस मैं यहां एक आप बहुत चुस दुरुस्त हो शू पालेश शेप बनी हुई फरस्ट क्लास में टोन भी अच्छी मेरी बात भी अच्छी शब्दा भी अच्छी ठीक है सब चीजे सारी टर्मनालोजी सारी लैंग्वेज एवरीटिंग इस ओके ठीक अब दो तरह की लोग है नेक्टिव पॉस होगा तो एक कामजा पर्सिंग की हैसे से आएंगे आउंगा आपके यहां जो भी रखती मीटिंग करने आएगा वेश्यक हो मीटिंग हो तो आप एडिफाई क्या करेंगे कि वह कामजा बादमी है और जो सामने बैठी है दो तरह लोग है नेक्टिव पॉस्टिव अगर मै एडिफाई दो किया और बाइचर्स में उस हुलिया हलास से नहीं है आजा जो बंदा मीटिंग करने आ रहा उसके हुलिया उसका हुलिया डील डाल सब चीज़ों वैसी नहीं है जैसी आप अपिक्षा करते हैं ठीक है बाल बिखरे हुए है उज्जरा चमन सुस्ताया चेहर अपीरेंस अच्छी नहीं है शब्दा बली अच्छी नहीं है नौलेज बला बला ठीक एनिवे लेकिन आपको जो काम वो बात कैसे कर रहा है ऐस एस सक्सेस्वल परसन और जो पॉस्टिव आदमी होगा पहली पार उसने क्या सुच एक अच्छे आदमी स्मार्ट आदमी को देख के क्या सोचेगा कि यदि ये मूर्ख दिखने वाला आदमी इतना अच्छा कर सकता है मैं तो दस गुना जाद आच्छा कर सकता हूं और किसी भी चीज को हैंडल करने का आवेज रबेंबर देस एवरी क्वेस्टिन नेवर नीड ए आंसर most of the time a question need and other question आप में से पूछें प्रेशन की आप कितने कमार हैं मेरा जवाब जाएगी हमारी टीम में बहुत सारे लोग है 500 से लेके 1.5 लाख रुपए तक और उसके उपर जाएएगे तो 4 लाख रुपए तक कमार हैं लोग आप मेरा को बताईए कि इतना अच्छा क्रेप्ट है आप कितना कमारा चाहते हैं अप प्रेशन उसके पास चला गया और सेकंड एक थम रूल आप लेके जाएं एक शील लेके जाएं आप ग्यान से नहीं हरा सकते किसी को ग्यान जी बहुत भी जीड़ाते है हर वक्त अबली बली होंगे आप सादगी से हरा सकते एक आप हत्यार इस्तिमाल करे उसका नाम है बड़ा सिंपल उसका इस्तिमाल करना बड़ा मुश्किल है पताओं क्या है मुझे नहीं पता हलो यह कहते हुए बड़ा जोर लगता है कि आदमी समझेगा इसी नहीं पता यह आपको बहुत वर बचाएगा मुझे नहीं पता यह बात मेरे उनकों में नहीं है थी अभी तक मैं पूछ हूँगा पूछ के आपको बता दूगा चूंके लोग कम्प्यूटर क्या चेक करता है कि आपने कितने लोगों के प्रशनों के उतर दिया यह यह चेक करके इंकम देता है वो चेक करता कि कितना वॉल्यूम जनेट हुआ है नौटेट आपकी एक दुकान है जिस पे आप आम बेचते हैं आम मैंगो और जो जिस ब्राइन का ब्राइन तो नहीं कहूंगा जिस क्वालटी का आप आम बेचते हैं सीजन चल रहा है वह सफेदा और 20 पेटिया खुली पड़ी है पचास पेटियां अंदर रखी हैं पांच अर्पेटियां कड़ौन बेचंच पड़ी है और आप बिलकुल बैठेचे जो है के उपर एक गाहक चड़ा हुआ वह और आपके पहले मेर को दो दूसरा कहता है पहले मेर को दो तीसरे कहता है आप मुझे मुझे बताईए कि अगर आप अकलमन भी पारी है तो आप उसको कुन्विंस करने में समय नश्ट करेंगे कि यह स्वेदा है यह यह लगड़ा है आप उसको कहें बाई तेरे को जो दिखता है भी वही है लेट मी वॉर्क एक व्यक्ति आपके दोविंटे लेना चाह रहा है तो उसे यह कहना बिल्कुल गलत नहीं कि भाई साहब ऐसा है कि मैं आपकी इस बात पर डिटेल में बात करूंगा अभी में बिजी हूं और मैं लॉट के आऊंगा और कभी लॉट के मत जाना है अलो गो जार एक्टिव नोन एक्टिव मिला कि नेट्वर्क चाहिए कि आप इस बिजर्स से एक लाक रुब्या मीना ले सकें समार्स डारक मत बने फोकस अपन यूर गोल अच्छी सी अच्छी चीज के लिए भी सब राजी हो गया कितने लोग से अर करते हैं सुबह कितने लोग हमें जो अपने आप पे गुमान है बलके बद गुमानी मैं कहूंगा कि हम लोगों को समझा सकते हैं हम लोगों को बदल सकते हैं ये गलत फैमी है करेशन, नानक, गौतम, ईसा, मुहम्मद सब को फिरन कर दिया जुनिया में किया अगर ने किया हलो उनकी बात को सब लोग मा लेते हैं तो दुनिया बड़ी अच्छी होती है, उनके पास बहुत अच्छी बात थी पर समने नहीं माननी, आपके पास बहुत अच्छी बात है पर समने मानेंगे, क्या करने से क्या होगा, यह जाना ज़रूरी है, प्रशन तो दूसरे तो क्या, अपने ही प्रशन इतने हैं कि आदमी आंसर नहीं कर सकता हूँ, एक्शन सुपरसीड एवरिधिंग, सेंस्टिफ पॉइंट क्या है, बी कोर, टीच कोर, फंडामेंटली चीज़ क्या है, एक्सपोजर, एक्सपोजर क्या है, मर्किर प्लान, उसको अगर ब्लैंड कर दें, सीडी के साथ, इट बिल ब्रिंग रिजल्ट लाइक एनिधिंग, रिजल्ट, कैसर ने भी क्या कहा, रिजल्ट, आपने क्या किया और आखिर में क्या निकला, इस से सारी कामला भी, इस से आपके इंकम, इसी पे सब चीज़ ने पर करती है, तो हमारा फुक्स इस पक्षमिन होना चाहिए, आप इस तरह से लेके चलें, बहुत सारे लोग हैं आपके पास, एक उधारन आप ये लें, स्पोस करिए, कि मान लीजिए, चाइना की जो आर्मी है, उन्होंने इंडिया में जो बाटा कॉंपनी का जो फैक्टरी है जहां पे, बाटा को उन्होंने ओर्डर दिया, कि हमें अपने जवानों के लिए, दो हजार शूज चाहिए लेकिन सारे आठ नमबर के होने चाहिए है, ठीक, और इधर से कंसाइनमेंट गई, लेकिन किसी कारण से कंसाइनमेंट वहाँ दो दिन लेट पहुंची, और उन्होंने लेने से रफ्यूज कर दिया, और वो कंसाइनमेंट लॉट के आगी बापस इंडिया में, और आपको इस नियम का पता हो कि जो भी चीज एक्सपोर्ट के लिए चले जाए और एक हफ्ते में वो बापस आ जाए, वो हमेशा सेकंड लॉट में ट्रीट होती है, और उसकी निलामी हुई, और आप बिपारी है, और आपने वो लॉट खरीदा, क्या, दो हजार पेर बाटा श्यू पैसे, आपने नाट खरीदा आपको एक पेर पड़ा पचास रुपे में, और अच्छा विपारी तो अपने आपको वही बहुत धनी मानता है, जो डबल कर ले, आप अपने शेर में निया उसको और आपने रेट निकाला 100 रुपे, और आपके शेर में सब को पता है कि नया में आठ निम्बर का जुद्धा डालने बारे ने लोग हैं, पचास, सो, तो यहां स्मार्ट वर्क क्या है, आपने बहुत जल्दी 2000 पेर बेचने हैं आठ निम्बर के, आप बहुत सारे लोगों में जाएं, जिनका पैर का साइज आठ निम्बर का हो, लेकिन हम और आप क्य जिसका नौ निम्बर का पैर उसको किता तो छुदा किसा किया, बल जाएगा कोई बात नहीं, इस बिजनस को लोगों की मानसिक्ता के मताबिक फिट करने की कोशिश ना करें, उन लोगों के पास ले जाएं जिनको ने सूट करता है, और उन लोगों की बर्मार है यहां, 80% इन पीपल आर देर इन इंडिया आसें बिजनस जिनके लिए वर्दान है, नेमत है, नेमत है, और प्रशन उत्तर, इफ, बट, किंतू, प्रंतू, यहां, वहां, ऐसे, वैसे, इसका कोई भी इलाज नहीं है, किसी के प्रशन का जो सही उत्तर है, सही व्यक्ति, सही जगा, सही महौल, उसको शांत कर सकता है, आप नहीं कर सकते, मेरी बात पूरी हो गई एक गाउं में एक व्यक्ति था जो नेतरहिन था नेतरहिन जो व्यक्ति होताई उसकी बुद्धी जो है वो बहुत तेस होती है क्योंकि देखने से बहुत सारी इनरजी का लाॉस होता है तो जो देखी गावी तो एक्सिवन चीज़ों को असेस करेगा, सोचेगा, तो दिमाग उसका एक्सराइड नहीं चलता है, शरीरिक जोर भी उसमें यादा होता है, अंदा जोर इसलिए मोहवरा बना है, तो वो उस गाउं में पिछले 25 साल से लोगों के साथ रोज बात चीज होती थी, बैस होती थी, तर्क वितर्क होता था, किस बात पर? लोग कहते थे कि परकाश है, वो कहता था, अंदेरा है, परकाश नहीं है, 25 साल बीट गए, और सम्टाइम कोई चीज गरत भी हो जब आप पूरे बिश्वास से बोलते हैं, वो व्यक्ति इतना परवीन हो गया तर्क वितर्क में, वो परकाश नहीं है, जो आखों बाले थे, उनको भी वहम हो रहता है, कि चेक करने हो, सच में रोशन है, या, सम्टाइम वो उसको हरा देते, तो यह बहुत पचीदा मसला था उस गाउं का, समाधान नहीं मिल ला था इसका, तो एक बार ऐसा हुआ कि गाउन के पास जंगल में किसी महात्मा ने अपना आश्रम बनाया, समाधस हुए वो वहाँ पे, तो लोगों को लगा कि ये कुछ पहुँचे हुए, ये महात्मा बुद से लेटर है स्टोरी, महात्मा बुद थे, तो उनको लगा कि शायद ये जो योगी पुरुष है, शायद ये इसका आंसर कर दे तो वो सब इकटे हो गए, गाउं के लोग उस विक्ति को लेके वहाँ गए, ये सोच के ए कि आज 6-8 गंटे का मनेंजन होगा, तर्क विदार कुतर्क फ़रे बहुत सारी बैंस बयान होगे, बड़ा मज़ा आएगा, और वो महात्मा देखो कैसे सिलिशन निकालते हैं इस तो बुद्ध समादी में थे, उनको जगाया गया, उनको बताया गया कि ऐसा ऐसा हमारा मसला है, हम कहते हैं कि परकाश है, और ये व्यक्ति कहता है, परकाश नहीं है, जिनेतर ही नहीं, बुद्ध ने अपने मकवाक से एवल एक शब्द बोला, इसको वैद के पास ले कि ये को जवा हुआ, क्योंकि वो तो तर्क भी तर्क जाते थे, लेकिन उन्होंने गलती से ऐसा कर लिया, वो पहली बार उसको आँखों के वैद के पास ले गए, डॉक्टर के पास ले गए, जैसे वो वहां पहुंचा, वैद ने उसके आँखे देखी, और दो बूल्दे एक इदर, एक उदर आँख में टपकाई, और उसको दिखना शुरू हो गया, और वो लाट के फिर बुद के पास आए, वो नितरीन व्यक्तिजी बोलता है कि महराज, पच्ची साल से ये लोग मेरे साथ केबल बहस कर रहे हैं, तर्क कुतर्क वितर्क, इन्होंने पच्ची आपके काम ये पच्ची साल पहले किया होता है, तो ये पच्ची साल से एक तो इस रौशन जहाल को इंजॉय कर रहे होता है, और दूसरा मैं अब तक अंधेरे का परचार नहीं कर रहे होता ह। हिंदोस्तान के माने हुए टॉप ब्रास डॉक्टर आर्सियम के कर्राल में कठे होने वाले हैं और तीस जनुवली को लुजाना में उन डॉक्टरों के पास उन अंधों के ले आओ उनकी आखे खुल जाएंगी वो तैंक यू तैंक यू तैंक यू तैंक यू जाएंगी